मकर संक्रांति के अवसर पर ऐतिहासिक शिव मंदिर बैजनाथ में मंदिर के गर्भगृह में अर्धनारीश्वर शिवलिंग रूपी भगवान शंकर व मां पार्वती का लगभग तीन क्विंटल देसी घी तथा सूखे मेवे से श्रृंगार किया गया। पहली बार इस घृत मंडल पर भव्य निर्माण किया गया, जिसमें 12 ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करवाए गए। मंदिर प्रशासन व न्यास ने भगवान शंकर के श्रृंगार को लेकर पिछले चार दिनों से तैयारियाँ शुरू कर दी थी। शिवलिंग पर लेप के लिए विशेष रूप से गाय के शुद्ध घी का प्रयोग किया गया। देसी घी को पिघलाकर मक्खन बनाने का कार्य 11 जनवरी से शुरू हो गया था। देसी घी को 108 बार पानी से धोकर मक्खन के पेड़ों के रूप में सुरक्षित किया गया और मकर संक्रांति के दिन शाम होने वाली आरती के बाद शिवलिंग पर श्रृंगार का कार्य शुरू हुआ, जो देर रात तक जारी रहा। घृत मंडल तैयार होने के बाद श्रद्धालुओं के दर्शन के लिए शिवलिंग तैयार किया गया। सात दिन के बाद 22 जनवरी को घृत मंडल को शिवलिंग से हटा लिया जाएगा तथा उसी दिन मक्खन रूपी प्रसाद को भक्तों में बांटा जाएगा। मंदिर न्यास सदस्य अनिल शर्मा ने बताया कि घृत मंडल को लेकर प्रशासन की ओर से पूरी तैयारियाँ कर ली गई हैं। सोमवार रात 10 बजे तक घृत मंडल तैयार कर लिया जाएगा तथा 22 जनवरी तक श्रद्धालुओं के लिए दर्शन के लिए रखे जाएँगे। मंदिर परिसर को रंगीन लाइटों व फूलों से भी सजाया गया है। इस बार आकर्षण का केंद्र बने भगवान गणपति की मूर्ति जो विशेष फूलों से बनाई गई है।
मंदिर बैजनाथ में पिछले तीन दिनों से जो घृत का मक्खन बनाने का कार्य था, वो चल रहा था और आज इसको शिवलिंग पे ऊपर चढ़ा दिया गया है और सूखे मेवों से इसको सजाया गया है और ये मक्खन जो है वो एक हफ्ते के बाद यानी कि 21 तारीख को लोगों में, श्रद्धालुओं में वितरण, वितरित किया जाएगा। इसे दाद, खुजली, खजल वगैरह के लिए ये फायदेमंद होता है। इसको खाना निषेध है।
ऐसी मान्यता है कि मकर संक्रांति पर देसी घी का लेप किए जाने को लेकर अलग अलग कथाएँ प्रचलित हैं। मंदिर पुजारी सुरेंद्र आचार्य के अनुसार मंडी रियासत के राजा चंद्रसेन ने भगवान शिव के दर्शन किए और उनके मन में शिवलिंग को मंडी ले जाने की इच्छा पैदा हुई। राजा चंद्रसेन ने इच्छा पूर्ति के लिए भगवान शिव का रुद्र अभिषेक किया और इस दौरान राजा अचेत हो गए। अचेत स्थिति में राजा को स्वप्न आया कि ऐसा करने पर उसकी रियासत का विनाश हो जाएगा। इसका प्रायश्चित करने के लिए राजा ने हर वर्ष एक मन घी से लेप करने का वचन दिया। राजा के ना रहने पर स्थानीय लोग दो तीन किलो घी से लेप करने लगे और वर्तमान में ये क्विंटलों तक पहुँच गया है तथा ये परंपरा वर्षों से चली आ रही है।
कांगड़ा से आए पुश्तैनी पुजारियों ने बताया कि मान्यता के अनुसार जलंधर दैत्य से युद्ध के दौरान समस्त देवी देवताओं को जख्म हो गए थे और उन जख्मों पर मरहम लगाने के लिए लेप किया गया। वैद्यों की माने तो सात दिन तक पवित्र शिवलिंग के लेप होने व 108 बार ठंडे पानी से धोने तथा मेवों के साथ रहने के कारण ये घी औषधि के रूप में परिवर्तित हो जाता है और चर्म रोगों के निवारण के लिए सहायक रहता है। बैजनाथ से HTODAY के लिए कमल गुप्ता की विशेष रिपोर्ट।